हाय दोस्तों, आप लोग कैसे हो? आज मैंने बनाया है karele ki Sabji. ये मैंने लिया है white करेला। इसकी सब्ज़ी बहुत ही Tasty लगती है दोस्तों। इसे मैंने धो लिए हैं और ऊपर से छील लेती हूँ और इसे कटिंग कर लेती हूँ। ये बिल्कुल भी कड़वे नहीं लगते। सारे मैंने कटिंग कर लिए हैं। कढ़ाई में डाली तेल और जीरा, प्याज, कड़ी पत्ता, इसे अच्छे से भून लेती हूँ। लहसुन की कलियाँ डाली है। हमारे गांव में इसी तरीके से बनती है, खाने में बहुत ही टेस्ट लगता है। और अब अब मैंने करेला डाल दिया है। इसे ढक देती हूँ। तीन चार मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें डाल दिया टमाटर और इसे अच्छे से भूनते हुए नमक डाल दी, जीरा पाउडर, गरम मसाला, मिर्ची पाउडर और हल्दी और साबुत मैंने इसमें हरी मिर्ची भी डाली है। बाकी और मसाला इसमें ऐड नहीं करूँगी। ऐसे ही इसे दो तीन मिनट के बाद चलाते रहना है और बहुत ही झटपट से बन जाती है। मैं कटिंग करके दिखाती हूँ, देख लीजिए पक चुका है। और थोड़ी सी मैंने इसमें डाल दी है कसूरी मेथी, धनिया पत्ती। इससे इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया लगते हैं। और ये सब्ज़ी दाल चावल के साथ भी आप इसे खा सकते हो, पराठा के साथ खा सकते हो, रोटी के साथ खा सकते हो दोस्तों। खाने में बहुत ही Tasty लगती है। सब्ज़ी हमारी तैयार है। video अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आप भी बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए। मैंने तो पराठा के साथ इसे सर्व किया है दोस्तों। आप भी ट्राई कीजिए। Bye bye.